करनाटक में जडियेस निता एच अड़ी कुमारा स्वामी के मुख्यमंत्री के और पर शबत लेने से पहले अचानक लोगों की दिल्चस्पी उस फोटो को लेकर काफी बढ़ गई है जिसमें वो एक खूबसूरत महिला और एक बच्ची के साथ दिख रहे हैं इस फोटो के बारे में कहा जा रहा है कि ये 58 साल के कुमारा स्वामी की दूसरी पतनी है जो उनसे 27 साल छोटी है इस फोटो के वारेल होने के बाद लोग सोशल मीडिया पर खूब चटखारे भी ले रहे हैं और इंटरनेट पर इस खूबसूरत महिला को खूब खोज भी रहे हैं फोटो वारेल होने के बाद रादिका पिछले 2-3 दिनों से भारत में गूगल पर सबसे ज़्यादा खोजे जाने वाले लोगों में शामिल हो गई हैं हम आपको बताते हैं इस तस्वीर की असलियत और कुमारा स्वामी के साथ इस महिला के संबंधों के बारे में पूरी किया है कुमारा स्वामी और रादिका के संबंधों की शुरुवात 2005 के करीब हुई कौन है रादिका यहां ये बताना जरूरी है कि 2006-2007 के बीच करनाटक के मुख्यमंत्री रहे कुमारा स्वामी कंणर फिल्मों से भी जुड़े रहे हैं वो कंणर फिल्मों में निर्माता और वित्तरक रहे हैं रादिका और कुमारा स्वामी के संबंधों की चर्चा तो करनाटक की राजनीती में पहले भी खूब होती रही है लेकिन कुमारा स्वामी सार्वजनिक और पर इसे स्वीकार करने से बच्चते रहे हैं इसकी बज़र ये थी कि 16 दिसंबर 1969 को जन में क कुमारा स्वामी की शादी 1986 ने अनेटा से हो चुकी थी उनका निखिल नाम का एक बेटा भी है रादिका उम्र में कुमारा स्वामी से कितनी चोटी है इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि रादिका का जनम उसी साल हुआ था जब कुमारा स्वामी की अनीता से शादी हुई थी। रिष्टों पर चुप रहे कुमार अस्वाँमी राहिर है कुमार अस्वामी राजनीती में होने की वजय से राधिका के साथ संबंधों को लेकर जादतर चुप रहे और इसे निजी मामला बताते रहे। लेकिन इनके संबंधों पर तब पकी मुहर लग गई जब नवंबर 2010 में खुद राधिका ने कुछ अखबारों में इंटर्वियू दे कर ये स्विकार किया कि उनकी कुमारस्वामी से 2006 में ही शादी हो चुकी है। राधिका ने तब ही इस बात का भी खुलासा किया था कि उनकी एक साल की बेटी भी है जिसका नाम शामिका है। कुमारस्वामी तब ही इस मामले पर खामोश ही रहे लेकिन राधिका के साथ उनके संबंधों को लेकर 2011 में मामला कोर्ट में पहुँच गया। अक्टूबर 2011 में बेंगलूरू के एक वकील शशीदर बेला गुंबे ने हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल करके ये मांग रखी कि कुमारस्वामी की लोगसभा की सदसिता खत्म कर दी जाए क्यूंकि उन्होंने गेर कानूनी तरीके से पहली पतनी के रहते राधि चुनाव आयो को शिकायत कर दी जिसमें कहा गया कि 2013 में विदान सभा चुना के लिए दाखिल शपत्थ पत्र में कुमारस्वामी ने अपनी दूसरी पतनी राधिका कुमारस्वामी के बारे में जानकारी चिपाई लेकिन इस समय तक कुमारस्वामी और राधिका के संबंधों के बारे में सब को पता चला चुका था शादी को लेकर पके सबूत भी सामने आ रहे थे ऐसी तस्वीरें सामने आ गहीं जिस से पता चला कि 16 दिसंबर 2012 को कुमारस्वामी ने अपना जन्म दिन राधिका और अपनी बेटी के साथ मनाया इन तस्वीरों की तब खूब चर्चा हुई थी राधिका और कुमारस्वामी की जो तस्वीर अब वायरल हो रही वो असल में चार साल पुरानी है वन इंडिया नाम की एक वेब साइट ने इन तस्वीरों को 15 जन्वरी 2014 को छापा था वेब साइट के मताबिक इस मौकी की चार तस्वीरें खुद राधिका ने अपने फेस्बुक पेस्ट पर डाली थी राधिका ने इन फोटों के साथ लिखा था कि शमिका अब चार साल की हो गई है फोटो में ये नहीं बताया गया था कि ये किस जगे की फोटो है और कबली गई है साल 2015 आते आते राधिका और कुमारा स्वामी के संबंधों में दरार आने लगी माना जाता है कि इसकी एक वज़े उनके बेटे निखिल का दबाव था जो पिता के राधिका के साथ संबंधों को लेकर सहज नहीं थे खबरों के मताबिक राधिका के साथ संबंधों को लेकर कुमारा स्वामी के पिता एक डी देवेगा और भी नाराज थे अक्टूबर 2015 में मीडिया में ऐसी कई खबरें आने लगी कि कुमारा स्वामी और रादिका अब अलग हो गए हैं हाला कि रादिका ने 2017 में एक प्रेस कॉन फ्रेंस में पूछे गए सवाल के जवाब में कहा था कि उनके नाम में अब भी कुमारा स्वामी जुड़ा है और अन तक जुड़ा रहेगा रादिका एक बार फिर कंणड और तेलबू फिल्मे में सक्रिये हो गई हैं और इसी साल उनकी अगली कंणड फिल्म राजे इंद्रपोन ने पारिलीज होने जा रही है जिसमें मशूर कंणड एक्टर रविचंदरन उनके हीरो है